जय भोलेनाथ। आज मैं आपको एक ऐसा आकर्षण प्रयोग बताऊंगा, वो प्रयोग करने से घर के अंदर गुरु कलश की वजह से या नाना की परिस्थिति बिगड़ने पर या प्रेम जाल में फंसे हुए निष्फल इंसान या परदेश में चला गया हो, ऐसा किसी भी इंसान का अता पता न हो, वापस आने की कोई उम्मीद ना हो, वह इंसान को वापस घर पर बुलाने के लिए मैं ये आकर्षण यंत्र Mantra Sadhana दे रहा हूँ। वह इतनी सरल है कि कोई भी स्त्री पुरुष कभी भी कर सकते हैं। यह साधना वहाँ करे जहाँ वह इंसान रहता हो या उसके सगा संबंधी मामा चाचा या उनके ससुराल का उसे पता हो, वो ठिकाना उसे मालूम हो, ऐसी जगह पर ये प्रयोग कर सकते हैं। घर के इष्ट स्थान के सामने या तो उत्तर और पूर्व दिशा की तरफ मुंह करके बैठे। भोजपत्र पर स्क्रीन में दिया हुआ यंत्र चंदन, केसर, गंगा जल की साई बनाकर अनार की कलम से शुद्ध अवस्था में लिखे। जहां देवदत्त लिखा है वहां उस व्यक्ति का नाम लिखे। गौ घी का दिया जलाकर पूजा स्थान में आपने जो यंत्र बनाया है उसको स्थापित कर दे। वहां मीठे तेल का दिया भी आप जला सकते हो। एक तांबे के लोटे में पानी भरकर रखें, उसमें थोड़ा सा गंगा जल भी डाल दे। माँ चामुंडा का ध्यान करें और संकल्प करें, जो भी व्यक्ति को वापस बुलाना हो उस व्यक्ति को मन में याद करें और शीघ्रता शीघ्र घर वापस आए ऐसी कामना करें। फिर चामुंडा मंत्र की नौ माला जाप करें। रुद्राक्ष या फटिक माला प्रयोग में ले सकते हैं। चामुंडा मंत्र के जाप करने से पहले श्री गणेश जी का और अपने गुरु मंत्र की एक एक माला जाप करें। मंत्र इस प्रकार है: ओम गम गणपते नमः। ये गणपति का मंत्र एक माला करें। दूसरा मंत्र जिसका गुरु नहीं हो, गुरु ने कोई मंत्र न दिया हो, उसको मैं जो दे रहा हूँ वो मंत्र करना है। ओम रम रम दुर्गाय नमः।
मूल मंत्र का जाप करने से पहले आप अपने आसन के सामने एक त्रिकोण आकार वस्त्र के अंदर रम लिखे और उसके ऊपर एक भैंसे का चित्र रख दे। उसके बाद चामुंडा का चित्र भी पूजा स्थान में रखे। उसके बाद नौ माला मूल मंत्र की आपको जाप करनी है। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। इस मंत्र और यंत्र को मैंने स्क्रीन पर दिया हुआ है, वो आप नोट कर लें। मूल मंत्र का नौ माला जाप पूर्ण होने के बाद आपको एक माला का यज्ञ करना है। बाद में आपने जो यंत्र बनाया हुआ है वो यंत्र को यज्ञ की धुनी पर यंत्र को नौ बार दाएं से बाएं गोल घुमाकर गड़े में रख दे और गड़े का मुंह वस्त्र से बंद करके ईशान या उत्तर दिशा में कोई भी उसे न छुए, ठीक वैसी जगह रख दे और गड़े के पास एक दिया जला दे। नौ दिन में घर छोड़कर गया इंसान घर वापस आने की या उसकी खबर आने की पूरी संभावना है। एक मंत्र में हमें रम बीज मंत्र का दो बार प्रयोग किया है। वह अग्नि बीज, कार्य साधक, शांति का प्रस्फोटक और वर्धक है। समस्त प्रधान बीजों का जनक है और उसके प्रयोग से कार्य त्वरित सिद्ध होने की पूरी संभावना है। आकर्षण के कार्य में भी उसका प्रयोग साधक जन करते हैं। मैं आशा करता हूं कि आपका खोया हुआ भाई, बहन, पति या कोई भी रिश्तेदार तुरंत नौ दिन के अंदर ही घर वापस आ जाए या उसका आपको समाचार मिले। जय भोलेनाथ।